नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Amit Anku पर। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ labour inspector post code 629 का सेकंड पार्ट। तो इससे पहले किसी ने मेरा फ़र्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उस वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो बात करते हैं labour inspector post code 629। तो पेपर हुआ था 24 अक्टूबर 2018 को, और ये क्वेश्चन आपके आने वाले जो labour inspector का क्वेश्चन है, labour inspector का पेपर है, उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं सेकंड पार्ट। तो पहला क्वेश्चन है कार, तो हिमाचल जीके से कारावासी अपराधियों के लिए प्रसिद्ध स्थान जुब्बल नारायण स्थित है। तो जितने भी मैं आपको आंसर बताऊंगा सारे के सारे प्रोविजनल आंसर के अकॉर्डिंग होंगे। तो 111 का क्वेश्चन, 111 का आंसर है option B Rohru. Next question, Shimla नगरपालिका का निर्माण किस वर्ष हुआ था? तो 112 का ऑप्शन ए 1850 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पराशर झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो 113 का option B Mandi. Next question, Kunzum दर्रा प्रसिद्ध है। तो 114 का जो ऑप्शन ए स्पीति घाटी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Hatu peak is located in which district of Himachal Pradesh? तो हाटू चोटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? 115 का ऑप्शन डी दिया गया है, option D none of these. तो इसमें शायद करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन डी आएगा शिमला, शिमला ठीक रहेगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, छड़ी यात्रा प्रारंभ होती है। तो छड़ी यात्रा कहाँ से? 116 का आंसर आएगा ऑप्शन बी चंबा की। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा राज्य हिमाचल प्रदेश के दक्षिण पूर्व में स्थित है? तो option A Uttarakhand. Next question, Kheer Ganga गर्म पानी का स्रोत अवस्थित है। तो कहाँ पे है ये? 118 का ऑप्शन डी कुल्लू में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1740 में कांगड़ा किले का अंतिम मुगल गवर्नर कौन था? तो 119 का option D Saif Ali Khan. Next question, द्वितीय सिख युद्ध के दौरान सिब्बा राज्य से सिखों को किसने खदेड़ा? 120 का ऑप्शन सी राम सिंह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, नगरकोट किसके शक्ति और प्रतिष्ठा की गद्दी थी? तो 121 का ऑप्शन सी कटोच राजवंश। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त थे। तो हिमाचल प्रदेश के प्रथम लोकायुक्त थे 122 का ऑप्शन सी न्यायाधीश T V R Tatachari. Next question, Himachal Pradesh का निम्न में से कौन सा जिला भ्रातृ बहुपति प्रथा से संबंधित नहीं है? तो which of the following district of Himachal Pradesh is not associated with fraternal polyandry? तो 123 का ऑप्शन सी कांगड़ा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, चित्रकला की कांगड़ा शैली का केंद्र था। तो इसका करेक्ट आंसर है option B Sujanpur. Next question, Trilokpuri मंदिर किसकी किसकी मूर्ति का भवन है? तो 125 का आपका आंसर आएगा ऑप्शन सी त्रिपुर बाला सुंदरी। तो आजकल क्वेश्चन सीधा पूछा जाता है कि बाला सुंदरी मंदिर कहाँ पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फलों के नींबू वंश किस, फलों के नींबू वंश किस्म की खेती के लिए सर्वाधिक उपयोगी क्षेत्र है? तो 126 का ऑप्शन ए शिवालिक पहाड़ियाँ। Next question, agro eco agro economic research centre in research centre is located in Himachal Pradesh. तो कहाँ पे है ये agro economic research centre Himachal Pradesh में कहाँ स्थित है? 127 का option C Shimla. Next question, किस वर्ष हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड की स्थापना हुई? तो 128 का ऑप्शन ए दिया गया है वन नाइनटीन सेवेंटी फाइव। तो आंसर की में इसका दिया गया है आंसर 1975, लेकिन आप इसको देख सकते हैं शायद। तो मुझे इतना याद आया है कि इसकी जो स्थापना हुई थी 1969 में, लेकिन आप इसको क्रॉस चेक कर लेना एक बार। जितने भी मैं आपको फिलहाल आंसर बता रहा हूँ सारे के सारे प्रोविजनल आंसर की के अकॉर्डिंग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के निम्न में से किस जिले में शहरी जनसंख्या का सर्वाधिक प्रतिशत है? तो 129 का जो आंसर दिया गया है कि आंसर की में option D Shimla. Next question, किस वर्ष के दौरान हिमाचल प्रदेश में प्रथम विधानसभा चुनाव हुए थे? तो 130 का option C 1951। Next question, Nawala Nawala folk dance is performed by in the valley of. तो नवाला लोक नृत्य किस घाटी में किया जाता है? तो 131 का ऑप्शन ए चंबा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहादुरपुर किला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो 132 का option A Bilaspur. Next question, निम्न में से कौन सी नदी सिंधु प्रणाली का हिस्सा है? तो ऑप्शन डी ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश में लिंगानुपात कितना है? तो ऑप्शन डी 972। और जो जनसंख्या घनत्व है वो कितना है? 123। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश से राज्यसभा के प्रथम सदस्य थे? तो 135 का आएगा option A Chiranji Lal Verma. Next question, वेतन संदाय अधिनियम लागू होता है, the payment of wages act is applicable to. तो 136 का आपका आंसर दिया गया है ऑप्शन ए जम्मू कश्मीर के सिवाय संपूर्ण भारत पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल श्रम उन्मूलन पहली बार इसके द्वारा लागू किया गया। तो 137 का ऑप्शन सी दिया गया है फैक्ट्री अधिनियम 1883।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने कार्य के आठ घंटों का प्रथम अनुबंध प्राप्त किया। तो 138 का दिया गया है ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। तो अगर इसको, अगर किसी को इसका आंसर पता है तो वो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, निम्न में से कौन सी सुविधा कर्मचारियों के उचित एवं सुखदायक कार्यदशा के लिए मुहैया नहीं है? तो 139 का ऑप्शन डी दिया गया है, आवास सुविधा आवास सुविधा। तो जितने भी ये labour inspector के क्वेश्चन हैं तो ये उसके शायद सिलेबस के अकॉर्डिंग होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधि अनुसार श्रमिक संगठन बनाने के लिए आवश्यक कर्म, कर्मकारों की न्यूनतम संख्या है। तो 140 का ऑप्शन डी 15। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार द्वारा अधिनियमित श्रम विधि को प्रवर्तित किया जाना चाहिए। तो 141 का ऑप्शन सी दिया है, ए और बी दोनों, यानी कि केंद्र सरकार द्वारा और राज्य सरकार द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रथम भारतीय श्रम संगठन यानी कि इंडियन लेबर ऑर्गेनाइजेशन आईएलओ कार्यालय प्रारंभ हुआ था। तो 142 का option D 1928। Next question, the first national commission on labour was made in, तो प्रथम राष्ट्रीय श्रम आयोग बना था। 143 का option B 1969। Next question, Bharat ILO ILO शासी निकाय का स्थायी सदस्य है, तो कब से है? 144 का ऑप्शन सी 1922 से। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेतन संदाय अधिनियम के अनुसार वेतन दिया जाना चाहिए, तो ऑप्शन सी किसी भी कार्यकारी दिवस पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, समान कार्य के लिए समान वेतन का सिद्धांत भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निहित है? तो 140 का ऑप्शन डी अनुच्छेद 39 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मार्क्सवादी उपागम में वेतन संबंधित विवादों से संबंध संस्थाएँ हैं। 147 का ऑप्शन बी द्वितीयक सेकेंडरी में। 148 कर्मचारी के स्वास्थ्य एवं सुरक्षा के रख रखाव का उत्तरदायित्व है। 148 का option D all of these. Next question, कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम किस वर्ष से परिवर्तित हुआ? तो 149 का ऑप्शन ए 1948 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यूनतम वेतन अधिनियम के अंतर्गत वयस्क का अर्थ वह व्यक्ति जिस जिसने 18 वर्ष की आयु पूर्ण की हो, तो ऑप्शन ए करेक्ट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ हैं इंग्लिश के, तो इसमें पहले क्या बोला है, choose the word, choose the one word substitute for the following groups of words और phrases out of four given alternative A B C D. तो इसमें पहला 151 का जो आंसर दिया गया है ऑप्शन बी, 152 का ऑप्शन डी, तो 153 का 153 का ऑप्शन डी।
तो नेक्स्ट जो है 154 से 156 तक, तो choose the most appropriate word out of four given alternatives. तो पहला 154 का ऑप्शन ए आएगा इनवेड, 155 का आएगा ऑप्शन ए बिलीफ, 156 का आएगा ऑप्शन सी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन 157 का द लास्ट स्ट्रॉ, तो क्या पूछा है, choose the correct meaning of the following phrases, idioms और phrases out of the four given alternatives. तो द लास्ट स्ट्रॉ, तो 157 का ऑप्शन ए दिया गया है, 158 का दिया गया है ऑप्शन सी, 159 का दिया गया है ऑप्शन ए। नेक्स्ट पूछा है choose the word opposite in meaning, तो 160 का ऑप्शन डी, 161 का ऑप्शन सी, 162 का दिया गया है option D. Next question 163, तो हिंदी के कुछ क्वेश्चंस हैं। तो आजीवन में समास, तो इसमें दिया गया है ऑप्शन बी अव्ययी भाव। 164 में ढ क्या है, ऑप्शन बी व्यंजन। 165 अधित्यका का विपरीत अर्थ क्या है, 165 का ऑप्शन बी उपत्यका। 166 मात्र जमा आज्ञा, तो 166 का ऑप्शन बी मात्राज्ञा। 167 तद्भव शब्द कौन सा है, ऑप्शन ए तुरंत। 168 कामदेव का पर्यायवाची, ऑप्शन सी कंदर्प। 169 चरण से उपसर्ग शब्द बनता है, तो 169 का ऑप्शन सी आचरण। और 170 आंख फेर लेना मुहावरे का अर्थ क्या है, तो वन सेवन इसका ऑप्शन ए विपरीत, विपरीत हो जाना। तो फ्रेंड्स ये थे labour inspector post code 629 का पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर, दो पार्ट में मैंने सॉल्व कर दिया है। तो इसके बाद एक और पेपर है labour inspector का, उसको भी मैं पूरा का पूरा सॉल्व कर दूंगा एक ही वीडियो में। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। तो और जितने भी क्वेश्चन हैं आपके आने वाले जो भी एग्ज़ाम है और स्पेशली जो labour inspector का एग्ज़ाम है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं।